नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Cricakash. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आईपीएल भारत के लोगों के लिए एक त्यौहार की तरह है। वैसे आईपीएल भारत ही नहीं बल्कि दुनिया की सबसे लोकप्रिय क्रिकेट लीग है। अब कुछ महीनों बाद ही आईपीएल 2019 का आयोजन होना है। आईपीएल 2019 को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। बता दें कि आईपीएल 2019 को मार्च महीने में शुरू होने की पूरी संभावना है। ESPN Cricinfo की एक रिपोर्ट के मुताबिक 23 मार्च से आईपीएल 2019 शुरू हो सकता है। वहीं BCCI के एक अधिकारी ने टाइम्स ऑफ इंडिया से बात करते हुए 29 मार्च से आईपीएल शुरू होने की बात कही है। Virat kohli ने आईपीएल 2019 में जसप्रीत बुमराह और भुवनेश्वर कुमार के आराम की बात कही थी, लेकिन उनकी यह मांग पूरी होने वाली नहीं है। BCCI के एक अधिकारी ने बताया कि आईपीएल 2019 में तेज गेंदबाजों को आराम देने की कोई संभावना नहीं है। एक अधिकारी ने गुरुवार को PTI को बताया कि आईपीएल 29 मार्च से शुरू होगा और पेसर्स को आराम देने की कोई संभावना नहीं है। 2019 का आईपीएल 29 मार्च से शुरू हो सकता है और 19 मई को ख़त्म हो जाएगा। हमारा विश्व कप में पहला मैच साउथ अफ्रीका से 5 जून को है। ऐसे में हमें अपने पहले मैच से पहले करीब 15 दिन का समय मिल जाएगा। हालांकि पूरे आईपीएल के दौरान पेसर्स को आराम देने की कोई संभावना नहीं है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार आईपीएल 2019 में भारत देश से बाहर हो सकता है। दरअसल भारत में अगले साल आम चुनाव होने हैं और चुनाव के दौरान ही आईपीएल का 12वां सीजन शुरू होगा, जिससे आईपीएल की तारीखों व चुनाव की तारीखों में टकराव होगा। और इसे ही देखते हुए ये माना जा रहा है कि आईपीएल का पूरा टूर्नामेंट साउथ अफ्रीका या UAE में शिफ्ट किया जा सकता है। बताया जा रहा है कि BCCI की इस मीटिंग में रोहित शर्मा, अजिंक्य रहाणे और मुख्य चयनकर्ता MSK प्रसाद भी शामिल थे। कई मुद्दों को लेकर इस मीटिंग में बात की गई। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आगे ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहें Cricakash के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।